हेलो दोस्तों, very good evening to all of you. दोस्तों आज मैंने आपको वीडियो डाली है, वो क्रीपर्स की डाली है। आप कौन कौन से ऐसी क्रीपर्स हैं जो अपने घरों में लगा सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, आ, हमारी जो पहली वीडियो में जो क्रीपर है वो है Aaprajita की। Aaprajita की जो क्रीपर आप आउटडोर प्लांट होता है, आप इसे धूप में सनलाइट, टोटल जो सनलाइट है उसमें आप लगा सकते हैं। सीधी धूप इसे दे सकते हैं, बालकनी में भी लगा सकते हो, गमले में भी लगा सकते हो, ज़मीन में भी लगा सकते हो। सीधी धूप में ये पौधा इजीली लग जाएगा। इसमें आपके दो कलर आते हैं, वाइट और ब्लू। Aaprajita की एक जो यूज़ होता है, या Aaprajita की जो बेल होती है वो एक मेडिसिन प्लांट भी होता है। मैंने आपको वीडियो डाला था कि ये मेडिसिन प्लांट भी होता है। जिससे माइग्रेन की प्रॉब्लम है वो इसे, इसकी जो जड़ होती है उसे निकाल कर और उसे अच्छी तरीके से साफ़ कर कर और उसका जो रस निकालना है, रस निकालने के बाद आपको दो रस का जो दो बूंद अपनी नाक में डालना है और ये बहुत ही अच्छी आपको जो बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट देगा आपको। और बहुत ही, और जो आपका जो सर का दर्द है वो आप जड़ को लेकर पीस कर उसका जो लेप बनाकर अपने माथे पर लगा सकते हैं, तो इससे जो सर का दर्द है वो आपका गायब हो जाएगा। तो लगाने का तरीका सेम प्रोसेस वही है, आपको खाद मिट्टी दोनों लेकर अच्छे तरीके से आपको लगाना है। कहीं भी लगा सकते हो, ज़मीन, गमला या बालकनी वगैरह भी लगा सकते हो। सीधी धूप में ये क्रीपर चलती है। तो देखिए दोस्तों, ये ब्लू कलर की है, मैंने आपको बताया था इसमें दो कलर आते हैं, एक ब्लू और, और एक वाइट। ये ब्लू कलर की क्रीपर है और ये वाइट कलर की, सेम कलर, ये जो डिज़ाइन वगैरह सब सेम सेम है, पर सिर्फ कलर का अंतर है। चलिए दोस्तों, हमारी जो नेक्स्ट क्रीपर है वो है Ticoma Capensis. जो Ticoma Capensis है वो भी एक आउटडोर क्रीपर होती है। आप इसे धूप में लगा लगाओगे और ये क्रीपर लगाने से आपका जो फ्लावर आएगा वो ऑरेंज कलर का आएगा। वीडियो में जैसे आप देख रहे हैं ये ऑरेंज कलर का फ्लावर देता है और इस तरीके से इसकी लीव्स होती हैं और आप इसे ज़मीन में भी लगा सकते हैं और गमले में भी लगा सकते हैं। गमला इसके लिए बड़ा चाहिए होगा, बारह से चौदह इंची गमला आपको चाहिए होगा इसके लिए। और दोस्तों ये जो प्लांट है, अगर इसे प्लांट को लगाने का जो जो फ्लावर निकलेगा वो बरसातों में, और बरसात में निकलने के बाद आपके जो निकलेगा आपका जैसे सर्दी तक निकलता है। अगर आप सीधी धूप दोगे फ्ला इसको टिकोमा की बेल को तो फ्लावर देगा। अगर जैसे आपने जैसे सुबह से सात बजे से लेकर आपके शाम को पाँच बजे तक धूप, सीधी धूप है तो बहुत ही अच्छा चलेगा, फ्लावर भी बहुत अच्छा देगा इसमें। आप देख सकते हैं वीडियो में ये इसकी बडिंग है, ये बडिंग निकल रही है। जैसे देखिए ये छोटी सी बडिंग है, ये इसकी जो स्टार्ट हो गई बडिंग आना। और देखिए ये, ये जो ये सब बडिंग्स आ रही हैं आपकी, ये नए पत्ते निकल रहे हैं, नए पत्ते के अंदर ये एक बडिंग्स निकली है, ये इसका खिलने का स्टार्ट होने वाला है, ये अब इसमें कली निकलेगी और इस तरीके से खिलेगा। तो देखिए दोस्तों इसका प्रोसेस वही है, आपको खाद मिट्टी अच्छी तरीके से लगाना है, मिक्स करके आप, आप लगा सकते हो और इस तरीके से आपका ऑरेंज कलर का फ्लावर निकलेगा। ये देखिए देखिए इस तरीके से ये आप देख सकते हैं वीडियो में। और दोस्तों बहुत ही सुंदर प्लांट है ये। और अगर आपको क्रीपर में, जैसे मैंने आपको बताया, ये दो तीन क्रीपर सेलेक्टेड क्रीपर हैं जो मैंने आपको वीडियो डाली है, ये दो तीन सेलेक्टेड करके ही डाली हैं कि आप इजीली आप इन्हें अपने घरों में लगा सकते हैं। जैसे आपकी जहाँ धूप आती है, प्रॉपर धूप मिलती है, वहाँ आप इजीली लगा सकते हो। और लगाने का तरीका आपको मैंने बता रखा है कि इस तरीके से आपको गोबर की खाद या बर्मी कंपोस्ट, अगर किसी के पास बर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप नर्सरी पर से ले सकते हो। और अगर नहीं लेना चाह रहे हो तो आप पत्ती वाली खाद अपने घरों में बनाते हैं वो भी यूज़ कर सकते हो। और अगर आपको जैसे गोबर की खाद होती है, बहुत से लोग गोबर गोबर की खाद भी यूज़ करते हैं, पर गोबर की जो खाद होती है वो बहुत ही पुरानी होनी चाहिए, कम से कम तीन चार साल पुरानी होनी चाहिए, तब आप उसे लगा सकते हो। ताज़ी गोबर आपको यूज़ नहीं करना है। तो ये बहुत ही सुंदर फ्लावर आता है इसमें, जैसे आप देख सकते हैं वीडियो में, बहुत ही सुंदर। देखिएगा ये इतना सुंदर फ्लावर है और ऑरेंज कलर का बहुत ही है। चलिए दोस्तों, अब हम अपनी जो नेक्स्ट क्रीपर है वो हमारी Madhu malti की क्रीपर है। और आप देख सकते हैं वीडियो में बहुत ही इसका आपको इस, इस Madhu malti की बेल को तो सभी जानते हैं और ज़्यादातर अपने घरों में Madhu malti की बेल ही लगाते हैं, क्योंकि ये आपने देखी होगी, आ, कहीं भी देखोगे, जैसे बालकनी की साइड में देख सकते हो आप और रोड पर भी देख सकते हो, कहीं गार्डन में जाओगे या कहीं पार्क में भी जाओगे या कहीं जैसे आप कहीं भी घूमने जा रहे हो ताजमहल या आ, कहीं आ, होटल वगैरह भी जाते हो या तो, तो ये क्रीपर आपको मिलती है देखने के लिए। तो वहाँ देखकर बहुत ही सुंदर फ्लावर होता है, तो इस तरीके को इस, इस चीज़ को देखकर अपने घरों में लगाने के लिए सोचते हैं। तो ये एक Madhu malti की बेल है और आप इसे अपने घरों में घर में लगा सकते हो। इसके लिए भी सेम प्रोसेस वही है, आपको प्रॉपर धूप देनी है और इसके जो प्रॉपर धूप मतलब जैसे सुबह सात बजे से शाम को पाँच बजे तक आप धूप दोगे तो बहुत ही सुंदर जो फूल देगा, बहुत ही सुंदर देगा जब तक खिलेगा। और इसका जो फ्लावर खिलने का मौसम है वो बरसात से लेकर आपके सर्दियों तक खिलता है और प्रॉपर धूप दोगे तो। अगर आप जैसे आप छाँव में लगा रहे हो तो छाँव में फ्लावर नहीं देगा। तो जो फ्लावर्स के प्लांट्स होते हैं सारे तो आपको धूप देनी पड़ेगी। आपको प्रोसेस देखिए, आप देख सकते हैं कि जो बडिंग है इसकी खिल गई है तो कितने सुंदर आपको लग रहा है। देखिए ये इसकी बडिंग है और ये इसका फ्लावर खिल गया तो इस तरीके से लगेगा और इसकी बडिंग है तो आपको इस तरीके से लगेगी। बहुत ही सुंदर प्लांट है और आप इसे अपने बालकनी में इजीली लगा सकते हैं। दोस्तों इसे लगाने का तरीका, आपको गोबर की खाद या पत्ती वाली खाद या वर्मी कंपोस्ट आप ले सकते हैं और आप इसे अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद मिट्टी में आप इसे लगाएँ तो बहुत ही सुंदर फ्लावर देगा। और अगर आपको जो खाद डालने का होता है तो आपको कम से कम पंद्रह या बीस दिन या एक महीने बाद दोबारा उसी जगह गुड़ाई करके आपको खाद डालना होगा, क्योंकि जो फ्लावर की जो होती है ग्रोथ होती है वो खाद मिट्टी से ही होती है और आपको पानी से होता है।
प्रॉपर पानी देना है आपको। पानी देने का तरीका वही है, आपको शाम को डेली पानी देना होगा गर्मियों में। अगर आपको लगता है कि उधर आपका जो आ, क्योंकि आप टोटल धूप में लगेगा तो पानी तो डेली देना पड़ेगा गर्मियों में, और आपको लग रहा है कि ये वहाँ मिट्टी गीली है तो आपको पानी नहीं देना है, तो इस तरीके से आपको आपको चेक करना है। मैंने इसी पौधे के लिए नहीं, मैंने आगे पहले भी वीडियो डाली है पानी के लिए कि आपको ये बहुत ही अच्छा प्रोसेस है, बहुत ही अच्छा तरीका है पानी डालने का। अगर आप चेक चेक करके आप डाल सकते हैं कि इस तरीके से कि आपको पानी किस तरीके से आपको देना है, तो ये बहुत ही अच्छी तरीका है पानी देने का पौधों में। आप चेक कर लीजिए पहले पानी देने से, क्योंकि कुछ पौधे आपके ऐसे होते हैं जो पानी कम मांगते हैं और आप पानी डालोगे तो वो पौधा आपका मर सकता है। तो आपको ये ध्यान रखना होगा, बहुत ही बहुत ध्यान रख, रखना पड़ेगा इसमें आपको। ये बंच में फ्लावर निकलता है, आप देख सकते हैं वीडियो में, ये इस तरीके से फ्लावर निकलता है। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you so much दोस्तों वीडियो देखने।